हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये जो ऊपर से कट कर रही हूँ ना, मुझे थोड़ा काम था इसके लिए निकाली हूँ। नहीं तो कभी डोम शेप या एक साइड में ज़्यादा फूक जाता है तो ही निकालती हूँ, नहीं तो मैं नहीं निकालती हूँ। और ये मेरा गरम था बेस थोड़ा तो इसके लिए मैं धागे से कट कर रही हूँ, नहीं तो मैं सोची कहीं बेस टूट ही ना जाए गरम गरम है। आपका भी जब गरम रहे ना तो आप ऐसे ही कट करिए, बहुत ईजी बहुत अच्छे से हो जाता है। और आप केक में जितना ही गनाश डालेंगे उतना ही आपका केक टेस्ट में बेस्ट होगा। इसके लिए मैं इसमें और डाली हूँ, लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा टेस्टी चाहिए तो आप इसमें और भी ज़्यादा गनाश डालें। जितना ही ज़्यादा डालोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। और मैं भी यूट्यूब से सीखी हूँ तो आप लोग भी ऐसी सा, बहुत सारी वीडियो देख के सीख सकते हैं। नीचे मैं कागज़ भिगा के रखी हूँ, इससे मेरा बेस नहीं फिसलेगा और बेस पे मैं whipping cream लगाई हूँ, इससे मेरा केक नहीं फिसलेगा। और आप लोग भी ऐसे ही करना। और इसके लिए मैं दो कप प्रीमिक्स ली हूँ और 400 ग्राम whipping cream ली हूँ और 200 ग्राम मैं डार्क कंपाउंड ली हूँ। और मैं है ना whipping cream भी आपको नेक्स्ट केक में कप से मेजरिंग करके बताऊंगी कि 400 ग्राम कितने कप में आता है। उससे क्या ना आपको भी इजी रहेगा, वो बहुत फट से हो जाता है, कप उठाए और नापे और बना लिए केक। और आपका है ना अगर जो ये मेजरमेंट मैं दे रही हूँ इससे आपका 1200 ग्राम साढ़े आपके पानी के सोकिंग के ऊपर है कि अगर इससे ज़्यादा तो आप कर भी नहीं सकते जितना मैं करी हूँ, नहीं तो आपके केक से वो पानी बहने लगेगा और केक आपका अजीब सा हो जाएगा, सेट नहीं हो पाएगा अच्छे से। लेकिन अगर कभी आप कम डाल दिए तो आपका 1100 ग्राम साढ़े ग्यारह सौ ग्राम होगा। लेकिन मैं बोलूँगी कि अच्छे से ही सोकिंग करिए, बहने की नौबत ना आए लेकिन अच्छे से ही करो। और ये मैं इसकी फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। क्रम कोट मैं नहीं करी थी इसका, क्रम कोट उसको बोलते हैं जो इसमें क्रम्स निकलते हैं ना, पहले उसको हम लोग क्रीम लगा के उसमें चिपका देते हैं, उसके बाद ऊपर पाइपिंग बैग में लेके करते हैं। लेकिन मुझे है ना जो ये डिज़ाइन बनाना था उसमें इतना इमरजेंसी नहीं था कि मैं क्रम कोट अच्छे से करूँ। आप भी लास्ट में देखेंगे। और जो मैं स्क्रेपर ली हूँ ये ओ एच पी शीट का है। केक की शॉप पे जब आप बोलेंगे कि मुझे ओ एच पी शीट का स्क्रेपर चाहिए तो उसमें बहुत सारे टूल रहते हैं, बहुत ही मुझे अच्छा लगा। जो नीचे वेब के डिज़ाइन बनाते हैं ना, मैं जो ये बाकी स्क्रेपर से करती थी ना मुझसे नहीं होता था, उसमें एक छोटा सा भी टूल था, उससे करी ना मेरा वेब का डिज़ाइन अच्छा बन गया। तो मैं आप लोग को भी बोलना चाहूँगी कि जो नए नए हैं ना, अगर उनको नॉर्मल स्क्रेपर से नहीं हो पा रहा है तो आप ये लाइए, छोटा सा रहता है और बहुत सारे पैटर्न के रहते हैं, उसमें बहुत ही ईजी हो जाता है। और फाइनल फिनिशिंग भी स्क्रेपर से जो नरम वाला रहता है ना उससे ज़्यादा ही अच्छा होता है। और मैं पाइपिंग बैग में भर के साइड से गनाश डाल रही हूँ क्योंकि मुझे पूरे में गनाश नहीं डालना था, क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियो फुल गनाश में बना चुकी हूँ।
अगर मैं वीडियो मुझे नहीं चाहिए रहता तो मैं फुल ही करती, लेकिन मुझे वीडियो चाहिए था तो मैं बोली कुछ अलग करती हूँ। इसके लिए मैं नीचे ही खाली ड्रिपिंग करी हूँ, ऊपर बिल्कुल भी नहीं करी हूँ। और मैं पहले सोची थी कि एक फूल है ना मैं ये कलर का करूँगी चॉकलेटी और दूसरा वाइट करूँगी, लेकिन है ना वो फूल बैठ नहीं रहा था उतना। फिर मैं बोली कि लाओ दो फूल वो करके एक फूल वाइट कर देती हूँ और ऊपर से चोको चिप्स डाली हूँ। और है ना ये केक सबको बहुत ही पसंद आया और आप लोग भी ज़रूर कमेंट करके बताना कि ये केक मेरा कैसा है। नीचे मैं चॉकलेट लगा दी हूँ और जो बेस मैं शुरू में निकाली थी ना उसमें गनाश डाली हूँ और चॉकलेट का ऐसी से कुछ तो रहता है, उसका नाम मुझे भी आइडिया नहीं है, उसमें चिपकाई हूँ। उसके ऊपर मैं गोल्डन डस्ट करी हूँ और उसके ऊपर यहाँ पे रखी हूँ। मेरे वीडियो का मिनट ख़त्म होने जा रहा है, इसके लिए मैं पहले ही आपको बता दी। और ओरियो बिस्किट में भी मैं गोल्डन डस्ट करके इसमें लगा रही हूँ। और ये रहा इसका फाइनल लुक। आप लोग ज़रूर बताना कि मेरा ये केक कैसा बना है। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और ये भी बताना कि मेरा केक अच्छा बना है कि नहीं। उम्मीद करूँगी कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.